Welcome to all fifth standard student. आज हम गुजराती के टेक्स्ट बुक के चैप्टर नंबर एट, choti mundo ghughughu। चोटी का अर्थात जिसके पास चोटी है, मुंडो अर्थात जिस जो टकला है, जिसके सिर पर बाल नहीं, घूघी घू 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 अर्थात वो लोग आवाज़ कर रहे हैं। तो चलो अब इसमें एक काव्य दिया गया है, सबसे पहले हम उसका अभ्यास करते हैं और उसको समझने का प्रयास करते हैं और इसके बाद जो चैप्टर है उसे भी हम समझेंगे और पढ़ेंगे। तो चलो अब इस गीत को गाते हैं। નાના અમથા આજ ભલે ને કાલે મોટા થાશું, નાના અમથા આજ ભલે ને કાલે મોટા થાશું, અમે તો ગીત ગુલાબી ગાશું, અમે તો ગીત ગુલાબી ગાશું। कहा गया है कि नाने नाना अमथा आज भले, आज भले ही हम छोटे हैं, अमथा का मतलब छोटे, आज भले ही हम छोटे हैं लेकिन कल जो है हम बड़े होंगे। अमे तो गीत गुलाबी गाशु, और हम बड़े होके अच्छे अच्छे गीतों को गाएंगे। कड़ी कड़ी ना फूल थाए ने बूंद बूंद नो दरियो। कली कली में से फूल निकलता है और बूंद बूंद से सागर भरता है। कली से कली मिलती है और कली कली में से फूल का निर्माण होता है और बूंद बूंद में से सागर भरता है। नानी अमथी वीज चमकती आभे लई चांदलियो। छोटी सी बिजली जब आकाश में चमकती है तो चांद से भी बड़ी दिखाई देती है। मस्त थईने अजाण पंथे अमे एकला जासू। मस्त होकर हम अनजाने रास्ते पर, ऐसे रास्ते पर जाएंगे और हम अपने विजय को प्राप्त करेंगे और अकेले ही उस रास्ते को हम ढूंढेंगे। अमे तो गीत गुलाबी गाशु, और हम बड़े होकर गीत गुलाबी गाएंगे। નાનકડી કેડીનો થાતો માર્ગ કેવો મોટો। छोटी सी गली में से कैसा बड़ा रास्ता बनता है। एवा मोटा थईशु के नहीं जड़े हमारो जोटो। और इस प्रकार से हम ऐसे बड़े होंगे कि हमें कोई पहचान ही नहीं पाएगा। हंसे होठ पर स्मित, हमारे होठों पर मुस्कान रहेगी। आँख में कदी होए नहीं आंसू, और हमारी आंखों में कभी आंसू नहीं होगा। अमे तो गीत गुलाबी गासू, और हम बड़े होकर गुलाबी गीतों को गाएंगे, अच्छे गीतों को गाएंगे। प्रस्तुत जो काव्य है सुरेश दलाल कवि द्वारा लिखा गया है और इस काव्य में हमें बताया गया है कि कैसे एक छोटे से बच्चे बड़े होकर अच्छे अच्छे कामों को करने की प्रेरणा देते हैं। हेलो ऑल स्टूडेंट्स, अभी हमने पहले काव्य का पठन किया और उसे समझा और अब हम पेज नंबर 114, 114 पे जो वार्ता है, जो स्टोरी दी गई है उसे हम पढ़ेंगे और उसे समझने का प्रयास करेंगे। और उस वार्ता अर्थात स्टोरी का टाइटल है हठे गठे अक्कलवीर। हठे गठे का मतलब यहाँ पर होता है लगभग बुद्धिमान। हठे गठे का मतलब लगभग और अक्कलवीर का मतलब शायद होता है। हठे गठे शायद बुद्धिमान, ये टाइटल यहाँ पर दिया गया है और ये स्टोरी है जिसे मैं रीड करूँगी और आप सबको समझाने का प्रयास करूँगी। मैं आशा करती हूँ कि सभी लोग इसे समझने का प्रयास करेंगे और हम मेरी इस का, इस चैप्टर को पढ़ने की कोशिश को आगे बढ़ाएँगे और उसे समझने का प्रयास करेंगे। तो चलो विद्यार्थी, ऑल स्टूडेंट्स, हम लोग इस चैप्टर को पढ़ते हैं। विद्या चतुर नामे एक पंडित હતા. विद्या चतुर नाम के एक पंडित थे। તેમને પોતાના પોતાની ચતુરાઈનું ખૂબ અભિમાન હતું। उन्हें अपनी चतुरता का बहुत ज़्यादा अभिमान था। कहते हैं कि विद्या चतुर नाम के एक पंडित थे और उनको अपनी चतुरता पर बहुत ज़्यादा अभिमान था, घमंड था। એક વખતની સભામાં બધાએ તેમને મહા पंडित कहा। एक बार एक सभा हो रही थी और उसमें सभी ने उन्हें महापंडित कहा। तभी उस सभा में एक पंडित ने कहा, મુંડાપુરમાં બે ચતુર પુરુષો છે, તે બંનેને જીતે તે જ ખરો વિદ્યાવાન કહેવાય। वहाँ जब सभा चल रही थी तो वहाँ पर एक पंडित जी थे, उन्होंने खड़े होकर कहा कि मुंडापुर नाम की एक जगह पर दो चतुर पुरुष रहते हैं, विद्वान रहते हैं। अगर कोई उससे जीतेंगे तो सच में वास्तव में तभी वह विद्यावान कहलाएंगे। બાકી કોઈ વિદ્યાવાન ચતુરોએ પોતાની બડાઈ હાંકવી નહીં। और बाकी कोई अगर विद्यावान है तो उनके सामने जाकर मुकाबला करे, तभी अपनी चतुराई को बताए, नहीं तो नहीं। अपने बड़ाई हाँकवी अर्थात अपने बखान करना, अपने बारे में अच्छा बताना कि मैं बहुत ज़्यादा बुद्धिमान हूँ। विद्या चतुर, तब जब पंडित जी ने ऐसी बात कही तो विद्या चतुर नाम के पंडित ने कहा, હું ખોટી બડાઈ હાંકું છું એમ તમે કહો છો? मैं अपनी गलत मैं अपनी गलत बखान कर रहा हूँ ऐसा तुम कहना चाहते हो? ચતુરાઈમાં અમને કોઈ જીતી શક્યું નથી। चतुरता में मुझे कोई जीत सका नहीं है। હવે તો એ ચતુર પુરુષોને હરાવું તો જ હું पंडित विद्या चतुर ખરો। और अगर ऐसी बात है तो जब तक मैं उन चतुर पुरुषों को हरा हराऊंगा नहीं तब तक मैं पंडित विद्या चतुर असल में नहीं हूँ। નહીંતર મારું નામ બદલી નાખું। अगर मैंने उन्हें नहीं हराया तो मैं अपना नाम बदल दूंगा। હું ખરો ખરો ચતુર છું। और सच में मैं वास्तव में एक चतुर इंसान हूँ, बुद्धिमान हूँ, बुद्धिशाली છું, मैं बुद्धिमान हूँ। ગમે તેવી સમસ્યાનો ઉકેલ આપી જ દઉં। कैसी भी समस्या हो उसका उपाय मैं निकाल सकता हूँ। વિદ્યા ચતુર તો બીજે જ દિવસે ઉપડ્યા। चतुर पुरुषों ने જીતવાને પહોંચી ગયા मुंडापुर। विद्या चतुर के दिमाग में वो बात घूम रही थी और दूसरे ही दिन वो निकल पड़े उन दो चतुर पुरुषों को जीतने के लिए उनके गांव मुंडापुर पहुंच गए। આ તરફ બીજા દિવસે છકો મકો પણ પહોંચ્યા। और इस तरह से वहाँ पर दूसरे दिन छको मको, ये दो इंसान, एक का नाम छक्का है दूसरे का नाम मक्का है, तो वो दोनों चतुर पुरुष वहाँ राज्यसभा में पहुँचे। राज्यसभा ने विराज्या પોતાના आसन पर, और राज्यसभा में विराजमान हुए अपने आसन पर। सभाजनों चतुर पुरुषों की जय, और तभी सभी सभाजनों ने चतुर पुरुषों की जय बोलकर सभा में गर्जना।
की। इस तरह से सभी की जय बोली गई। इस प्रकार से जब जो सभा थी वो स्टार्ट हुई, उसमें एक प्रधान जी थे, उन्होंने कहा, हे चतुर पुरुષો, મહીસુર નગરના પંડિત તમને એક પ્રશ્ન પૂછવા આવ્યા છે। प्रधान जी ने कहा कि हे चतुर पुरुषों, अर्थात छक्का और मका को पूछा कि महिसूर नगर से एक पंडित जिनका नाम विद्या चतुर है, वो आप लोगों से एक प्रश्न पूछने के लिए आए हैं। પ્રશ્નની વાત સાંભળતા જ મકાભાઈનું માથું ભમી ગયું અને છકાભાઈના છક્કા છૂટી ગયા। प्रश्न की बात सुनकर ही मका भाई का जो सर है वो घूमने लगा और छक्का भाई जो, जो छक्का भाई थे उनके छक्के छूट गए, अर्थात वो अपनी हिम्मत को छोड़ दिए। उन दोनों ने जब प्रश्न की बात सुनी तो उन दोनों को चक्कर आने लगे। છકાએ મકા સામે જોયું, छका ने मका के सामने देखा और मका ने छका के सामने देखा। प्रधान जी हमारा चतुर पुरुषો તૈયાર છે, पूछो प्रश्न। तो प्रधान जी ने कहा कि हमारे चतुर पुरुष जो है वो तैयार हैं, आप प्रश्न पूछें। विद्या चतुर ने कहा, કહો જોઈએ આ કોયડાનો સાચો उत्तर શું। विद्या चतुर जी ने कहा, चलो बताओ इस पहेली का सच्चा उत्तर। कोयड़ा मतलब पहेली, पहेली का सच्चा उत्तर क्या है। अब ये पहेली जो है ये, देखे नहीं ते जोतो जाए, नहीं चालतो दौड़्यो जाए। देखे नहीं तो जोतो जाए, नहीं चालतो दौड़्यो जाए। એકમાં એક જો ભળે તો નક્કી તો તે નક્કી એ જ થાય। इसमें पूछा गया है कि अगर देखते नहीं हैं तो भी चलते जाते हैं, देखे नहीं ते जोतो जाए, देखता नहीं है फिर भी जाता रहता है, देखता नहीं है फिर भी जाता रहता है, नहीं चालतो दौड़े जाए, नहीं चलता नहीं है फिर भी दौड़ा जाता है। એક માં એક જો ભળે, एक में एक अगर मिले तो नक्की तो सचमुच ऐसा एक ही हो जाए। સૌ ચતુર પુરુષોના જવાબની રાહ જોતા હતા। सभी जो विद्या सभी जो सभागण थे वो उन चतुर पुरुषों के जवाब उत्तर की आंसर्स की राह देख रहे थे। માત્ર છકો મકો જાણતા હતા કે પોતે દર વખતે હઠે ગઠે અઠે ગઠે સાચા ખોટા ઉત્તરો આપીને ચતુર પુરુષો કહેવાવા માંડ્યા હતા। मात्र सभी लोग उस आंसर का वेट करने लगे, लेकिन मात्र छको और मको यही दोनों जानते थे कि वो लोग है ना ऐसे ही तुक्का लगाकर सच्चे झूठे सवालों का जवाब देकर चतुर पुरुष कहलाने कहलाने लगे थे, लेकिन वास्तव में वो इतने ज़्यादा चतुर नहीं थे। मको આજે उत्तर नहीं આપીએ। तब उसमें से मका ने कहा कि आज हम उत्तर नहीं देंगे। तो छको અમે કાલે उत्तर આપીશું। तो छका ने कहा कि हम कल उत्तर देंगे। छका भाई चोटी चतुर અને मका भाई मुंडा चतुर। छका भाई ये है जिनके पास बड़ी सी लंबी सी चोटी थी और मका भाई मुंडा चतुर जिनके पास बहुत बड़ा मुंडा था अर्थात बाल नहीं थे।
બે ઉપાધિમાં ભળી પડ્યા પડી ગયા। तो दोनों बहुत बहुत बड़ी मुसीबत में पड़ गए थे। રથ લઈ પોતાના મહેલમાં પહોંચ્યા और इस तरह से वो अपने रथ को लेकर अपने महल में पहुंच गए। छको, अब छक्का मका अपने एक दूसरे से बात कर रहे हैं। छको कह रहा है मका को कि મકા મારી તો છાતી ફડક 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 થાય છે, આપણે કોયડાનો ઉત્તર શી રીતે આપીશું? छका ने कहा कि मका मेरी तो सांस ऊपर नीचे हो रही है और मेरी धड़कन जो है आगे पीछे हो रही है, આપણે કોયડાનો उत्तर શી રીતે આપીશું? हम इस पहेली का जवाब कैसे देंगे? तो मका ने कहा उत्तर तो ભાઈ હમણાં આપી દઉં। तो मका ने कहा कि जो आंसर है वो मैं अभी दे सकता हूँ, પણ હું તો પંડિતનો કોયડો જ ભૂલી ગયો। लेकिन मैं उस पंडित के द्वारा कही गई पहेली को ही भूल गया हूँ। હવે બીજો કોઈ ઉપાય નથી। अब दूसरा कोई उपाय मेरे पास नहीं है। छको, तो छको ने कहा कि ત્યારે કરો તૈયારી। तो अब चलो क्या कुछ तैयारी करते हैं। રાત છે આપણા બાપની, रात जो है हमारे पापा की है। છકો રાજાએ અગાઉ ઇનામમાં આપેલી સોના મોહરના બે પોટલા બાંધવા માંડ્યો। जो छका था वो क्या करने लगा, राजा ने जो दिया गया इनाम था, जो सोने की मोहरें थी, सोने के सिक्के थे, उनके दो जो है गठरी वो बांधने लगा और दोनों गठरियों को वो क्या करने लगा, बांध के रखने लगा। और इस प्रकार से दोनों ने क्या किया, राजा द्वारा दी गई सोना मोहरों को, सोने के सिक्के को दो भागों में बांधकर गठरी बनाने लगे। तभी मका ने कहा, એક તો સાત મણ વજનનું શરીર લઈને ચાલવું ને ઉપરથી પણ ઉપરથી મણ એકનું પોટલું। एक तो मेरा इतना वजन भारी है। जो मका भाई थे, जो टकले से थे, वो बहुत मोटे से थे। उन्होंने कहा कि एक तो सात मन, मन का था बीस, ये तो सौ, एक सौ बीस किलो का मेरा वजन है, एक मन में बीस किलो होते हैं, तो सौ, एक सौ बीस किलो का मेरा वजन है और अपना शरीर लेके मैं चलूँ या बीस किलो का ये ये गठरी लेके मैं चलूँ, મારાથી નહીં ઉચકાય, मुझसे ये उठा नहीं जाए जाएगा। બે પોટલાનું એક કરી નાખ અને ઉપાડજે તું। मका भाई ने छका भाई से कहा कि दो गठरियों का एक गठरा बनाओ और तुम ही इसे उठाओ। થોડી વાર પછી છકા મકાએ વારાફરતી અડધો અડધો કોયડો યાદ આવ્યો। थोड़ी देर के बाद छका भाई और मका भाई दोनों को एक के बाद एक आधा आधा आधी आधी पहेली याद आ गई। વિચાર્યું કે પંડિતે એમને બેવકૂફ બનાવવા માટે જ આવો ખોટો કોયડો પૂછ્યો છે। उन दोनों ने सोचा कि पंडित जी ने हमें मूर्ख बनाने के लिए ही ऐसा गलत पहेली पूछी है। पंडित जी ने हमें मूर्ख बनाने के लिए ऐसी गलत पहेली पूछी है। मको तो बस, तो मका भाई ने कहा छका भाई से कि तो बस આપણે સભામાં જઈને કહીએ કે વિદ્યા ચતુરે પૂછેલા કોયડા ખોટા છે। तो बस हम जाते हैं और सभा में जाके कहेंगे कि विद्या चतुर जो पंडित है उन्होंने जो पहेली पूछी है वह गलत है।
तो छका भाई ने कहा, એવો ઉત્તર આપવાથી રાજા આપણને સાચો કોયડો પૂછશે। तो अगर हम ऐसा जवाब वहाँ पे करेंगे, देंगे, तो राजा हमसे सही पहेली के बारे में पूछेंगे। આપણે એવું નથી કરવું, આપણે ભાગવું છે। हमें ऐसा नहीं करना है, हमें तो यहाँ से भाग जाना है। રાત પડીને છકા મકા ભાઈ તો પોટલું લઈને ભાગ્યા। जैसे ही रात बीत रात शुरू हुई, वैसे ही छका भाई और मका भाई दोनों अपनी गठरी को लेकर भागने लगे। मको ધીમે ધીમે ને છકો જાય તડા માર। मका जो थे, जो मोटे से थे मका भाई, मुंडा भाई, वो है धीरे धीरे चल रहे थे और छका भाई तेजी से चल रहे थे। उतावड़ा सो बावरा, जो उतावले होते हैं वो सच में पागल हो जाते हैं। छका ने ठेस वागी। जैसे ही जल्दी जल्दी छका भाई चल रहे थे तो अचानक उनको ठोकर लग गई। પોટલું પકડવા જતા છકો પડ્યો નીચે। और जैसे ही वो अपनी गठरी को संभालने गए वैसे ही वो नीचे गिर पड़े। ખારવાળી ધૂળ તેની આંખમાં ભરાઈ ગઈ। खार वाली मतलब खार वाली मतलब रेती जो छार वाली होती है, खट खराश वाली होती है, वैसी धूल जो है उनकी आंखों में भर गई। છકાએ મકાને જોરથી બૂમ પાડી। छका भाई ने मका भाई को जोर से चिल्ला के बुलाया, ओ मकला रे दौड़ झट, મારી આંખો ફૂટી ગઈ। ओ मकला जल्दी से आ मेरे पास, मेरी आंखें फूट गई है, अब मुझसे दिखाई नहीं दे रहा। મકો હું તને દોરીશ, તું મારી પાછળ પાછળ ચાલ્યો આવ। तो मका भाई ने कहा कि ठीक है, मैं तुम्हें गाइड करूंगा, मैं तुम्हें मार्गदर्शन दूंगा, तुम मेरे पीछे पीछे चले आओ। થોડે દૂર ગયા ત્યાં વળી મકાને ઠેસ વાગી। थोड़ी दूर जैसे ही गए तो वहाँ पर मका को जो है, मका भाई को जो है ठोकर लग गई। બાજુમાં પડેલા પથ્થર સાથે મકાનો ગોઠણ ભટકાયો। जो बाजू में एक पत्थर पड़ा था रास्ते में, उस पत्थर से मका भाई का जो घुटना था वो टकरा गया और जिसकी वजह से હાડકું ભાગ્યું હોય એવી પીડા તેને થવા માંડી। जिस वजह से हड्डी टूट गई हो घुटने की, ऐसा दर्द उनको होने लगा। मका भाई ने कहा, ओ छकला रे મારો પગ, कि ओ छकला देखो मेरा पैर તૂટી ગયો, मेरा पैर जो है टूट गया, હવે મારાથી ચલાશે નહીં, अब मुझसे चला नहीं जाएगा। છકો મકા કંઈ વાંધો નહીં। छका भाई ने कहा, मका भाई कोई बात नहीं, ચડી જા મારે ખભે, मेरे कंधे पर चढ़ जाओ। તું માર્ગ બતાવજે હું ચાલીશ, तुम रास्ता बताना और मैं चलूँगा। મારા પગને તારી આંખો, मेरा पैर और तुम्हारी आंखें हमें मार्गदर्शन देंगी।
સવારી ઉપડી और इस तरह से उन दोनों की सवारी चल पड़ी। मको कहे एम छको ચાલ્યો જાય। जैसे मका भाई कहने लगे, रास्ता बताने लगे, वैसे छका भाई चलने लगे। एकाएक छको ઊભો રહી ગયો। अचानक अचानक छका भाई खड़े हो गए। આનંદમાં આવી હસી પડ્યો और खुशी में आकर जोर जोर से हंसने लगे, जोर जोर से हंसने लगे। છકાને કોયડાનો, छका भाई को पहेली का, छका भाई को जो है पहेली का जो उकेल था सूझ गया, अर्थात छके छका भाई को पहेली का आंसर मिल गया। બંને પાછા વળ્યા, दोनों ही वापस चले आए। અને કોઈ જુએ નહીં એમ પાછલા બારણેથી પોતાના મહેલમાં ઘૂસી ગયા और कोई देखे नहीं, इस प्रकार से पीछे के दरवाजे से दोनों महल में घुस गए। સોના મોહરનું પોટલું સાચવીને પાછું મૂકી દીધું। सोने से भरा हुआ जो उनके पास गठरी थी, सोने के सिक्कों से भरी हुई, वो उन्होंने सावचेती से एक जगह फिर से रख दी। મકાભાઈને ગોઠણમાં વાગેલું। मका भाई को जो है घुटने में चोट लगी थी। સાત મણના મકાભાઈને ઉપાડીને છકાભાઈની પીઠ દુખતી હતી और 120 किलो के सात मन के मका भाई को उठाकर छका भाई की जो पीठ है वो दर्द कर रही थी। બે પલંગમાં પડ્યા તેવા ઊંઘી ગયા। जैसे ही दोनों बेड पे गए, पलंग पे गए, वैसे ही बिस्तर में जाकर सो गए। જાગવામાં મોડું થયું। सुबह उठने में उनको देरी हुई। આ તરફ રાજસભામાં બેના આવવાની રાહ જોવાતી હતી और राज्यसभा में दोनों के इंतजार हो रहा था, दोनों का वेट हो रहा था कि कब वो लोग आएंगे। વિદ્યા ચતુર આવે શું ખાખ, હું પંડિત મહીસુર નગરનો, મારા કોયડાનો ઉત્તર કોઈથી અપાય નહીં। तो विद्या चतुर अपने घमंड में चूर थे और घमंड में चूर होके वो कह रहे थे, आ वो क्या आएंगे, अब वो खाक बन गए, मैं हूँ पंडित महिसूर नगर का और मेरी पहेली का उत्तर कोई नहीं दे सकता, ऐसा उन्होंने कहा। छक्का मका भाई उठिया और छक्के भाई और मका भाई दोनों खड़े हुए। फटाफट उन्होंने ब्रश किया, दातन पानी किया, फ्रेश हुए और फिर वो राज्यसभा में पहुंचे। छका भाई ने कहा, ક્યાં છે પેલા બેવકૂફ? छका भाई ने कहा कि कहाँ है वो मूर्ख? तो राजा ने कहा, प्रधान जी विद्या चतुर ने ઊભા કરો। तो राजा ने कहा, प्रधान जी क्या कीजिए, विद्या चतुर को खड़ा करो। तो छका भाई ने कहा, શો હતો તમારો કોયડો? छका भाई ने कहा कि क्या थी आपकी पहेली? પેલા દેખતા ને નથી દેખતા ને, पेला वो देखते हैं और नहीं देखते, वैसी ही कुछ पहेली है ना आपकी। विद्या चतुरे ફરીથી કોયડો કહો કહ્યો। विद्या चतुर पंडित ने फिर से अपनी पहेली को दोहराया। દેખે નહીં તે જોતો જાય, નહીં ચાલતો દોડ્યો જાય, એકમાં એક જો ભળે તો તે નક્કી એ જ થાય।
छको खड़खड़ाट हंस्यो और छका भाई जोर जोर से हंसने लगे। छका भाई कहने लगे, હા આ તો સહેલું છે। तो छका भाई ने कहा, हाँ ये तो बहुत आसान है। કોઈકને દેખાતું ન હોય ને કોઈકથી ચલાતું ન હોય। किसी से देखा नहीं जाता और किसी से चला नहीं जाता। હવે જો ચલાતું ન હોય એ દેખાતું ન હોય એના ખભે બેસી રસ્તો બતાવે તો પેલો દેખતો થઈ ગયો। कहते हैं कि जिससे चलाता न हो और जिससे दिखाता न हो तो वो क्या करे, जिससे दिखाते ना हो उसके कंधे पर बैठ जाए, अर्थात जो चल नहीं सकता वह न देखने वाले के कंधे पर बैठ जाए और रास्ता बताए। तो પેલો देखતો થઈ ગયો और इस तरह से उसकी उसके पास आंखें आ गई, वो देखने लगा और इस तरह से रास्ता जो है कटने लगता है। એ જ રીતે નહોતું ચલાતું એ દોડતો હોય और इसी तरह से अगर जिससे नहीं चला जाता वो भागने लगता है, ऐसा कह सकते हैं। बोलो खरी बात के नहीं? बोलो मेरी बात सच है कि नहीं? विद्या चतुर से कहा। किसने? छका भाई ने। विद्या चतुर बोले, પણ એકમાં એક ભળે એનું શું? लेकिन एक में एक मिल जाए इसका क्या अर्थ है? तो मका भाई ने कहा, અરે એ એક એક જ થયા કે નહીં? तो उसने कहा कि एक बे दो इंसान मिलकर एक ही बन गए ना। એક પોટલામાં બીજું પોટલું મૂકો તો એક જ પોટલું કહેવાય। एक गठरी में अगर दूसरी गठरी मिक्स कर दो, मिला दो, बांध दो तो वह एक ही गठरी कही जाएगी। એક નદીમાં બીજી નદી ભળે તો પછીથી તે એક જ નદી કહેવાય। अगर एक नदी में दूसरी नदी मिल जाती है तो वह एक ही नदी कहलाती है। એક ઢગલામાં બીજો ઢગલો ભેળવો। एक गठरी एक ढेर में अगर दूसरा ढेर मिलाते हैं तो वो एक ही ढेर कहा जाता है, ऐसा उन्होंने कहा। ऐसा कहने के बाद उन्होंने कहा, बोलो खरी बात के नहीं? मका भाई ने कहा, बोलो मैं सच बोल रहा हूँ कि नहीं? विद्या चतुर पीड़ा पड़ी गया। विद्या चतुर बहुत ज़्यादा निराश हो गए। કોયડાનો જવાબ સાચો હતો। उनकी पहेली का उत्तर जो है सच था। સભાએ ચતુર પુરુષોની જય બોલાવી। सभा में बैठे सभी लोगों ने चतुर पुरुषों की विजय कही, जय जयकार कही। રાજાએ છકા મકા ભાઈને થાળ ભરીને સોના મોહર ભેટ આપી। राजा ने छका भाई और मका भाई को थाली भर भर के सोने के सिक्के उपहार में दिए। સભા પૂરી થઈ और इस तरह से सभा पूरी हुई। બંને રથમાં બેસી પોતાના મહેલમાં પાછા આવ્યા। दोनों रथ में बैठकर अपने महल में वापस आ गए। છકો મકા હવે ફરી કોઈ ઉપાધિ આવશે તો? तो छका ने मका भाई से कहा कि मका अब कोई मुसीबत आ गई तो? मका ने कहा, તો શું રાજ છે આપણા?
तो मक्का भाई ने कहा तो फिर क्या रात है अपनी? तो मक्का भाई ने कहा, बापनी मतलब हमारे पापा की है। हम रात को कुछ भी सोचकर विचार कर हम कुछ सॉल्यूशन निकाल सकते हैं। प्रस्तुत पाठ जो है जीवराम जोशी द्वारा लिखा गया है। मैं आशा करती हूँ ऑल फिफ्थ स्टैंडर्ड स्टूडेंट से कि वो इस चैप्टर को समझेंगे और समझने का प्रयास करेंगे और इस स्टोरी से कुछ सीखने की कोशिश करेंगे। Thank you thank you all of you.